काफ़ी दिनों से मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही थी तो मैंने रेसिपी कोई भी शूट नहीं की थी। और आज मैंने क्या किया कि फ्रिज में खोल के देखा कि क्या क्या रखा है, देख लेते हैं और फटाफट से निकाल लेते हैं। तो ये खूब सारी सब्ज़ियाँ मुझे फ्रिज में रखी हुई मिल गई। तो मैंने सारी सब्जियों का इस्तेमाल करके आज बहुत ही बढ़िया लंच प्रिपेयर किया है। तो चलिए हम फटाफट से स्टेप बाय स्टेप वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जो भी मैंने सब्ज़ियाँ ली हैं, इन सब्जियों को मैंने धो लिया है। धोने के बाद छील के इनको मैं छोटे छोटे टुकड़ों में काट के रख लेती हूँ। तो ये शिमला मिर्च काट ली है, सेम ऐसे ही मैं गोभी, गाजर, बाकी सारी सब्ज़ियाँ काट के रख लेती हूँ। ये जो सब्ज़ियाँ मैंने ली थी, इनके बाद मैंने आलू भी लिया हुआ है। तो ये दो आलू हैं, इनको भी मैंने बारीक बारीक चॉप करके रख लिया है। ये सारी सब्ज़ियाँ कट गई हैं, धोने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इनको मैंने पहले से ही धो के लिया है। अब गैस पे एक बड़ी सी कढ़ाई रखती हूँ और कढ़ाई में डालूँगी चार चम्मच तेल। तेल गरम हो गया है तो इसमें डाल देते हैं हम ये कटी हुई सारी सब्ज़ियाँ। और मैं थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ। नमक डालने से क्या होगा कि सब्ज़ियाँ हैं जल्दी गल जाएँगी और गलने में टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा। कवर करके इनको मैं पकने के लिए छोड़ देती हूँ।
तो जब तक हमारी सब्ज़ियाँ पक रही हैं, यहाँ पर हम सब्ज़ी के लिए ग्रेवी तैयार करते हैं। तो मैंने प्याज, लहसुन और टमाटर ले लिया है। लहसुन मैं सिर्फ़ दो से तीन कलियाँ इस्तेमाल करूँगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पर प्याज, टमाटर और लहसुन को छील के रख लेते हैं। उसके बाद फटाफट से मैं बाउल में ले जाकर इनको धो के रख लेती हूँ। ये धुल चुकी हैं सारी चीज़ें। अब मैं इनको काटूँगी तो काटने के लिए मैंने चाकू पता नहीं कहाँ रख दिया है, मैं ढूँढने में लगी हुई हूँ। फाइनली चाकू मेरा मिल गया है तो इसके मैं छोटे छोटे से टुकड़े कर लेती हूँ। बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है, ना बहुत ज़्यादा मोटा रखना है। टमाटर प्याज दोनों कट चुके हैं। कुछ प्याज मैंने काट के साइड में एकदम बारीक करी है, ये मैं दूसरी चीज़ के लिए इस्तेमाल करूँगी। जो हमने सब्ज़ियाँ पकने के लिए रखी हुई हैं, उनको थोड़ा सा मैं चला दूँगी और चलाने के बाद इसमें डाल दूँगी ये मटर।
साथ ही साथ इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, लगभग आधा कप के करीब, जिससे क्या होगा, सब्ज़ियाँ तली में जलेंगी नहीं और जल्दी पक जाएँगी। कवर कर देते हैं और जो हमने टमाटर, प्याज, लहसुन को छील के काट के रखा हुआ है, इन सबको डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में और कर लेंगे ग्राइंड। इसका महीन पेस्ट बना के रख लेते हैं। अब दूसरी तैयारी करते हैं। एक कढ़ाई में डाल देते हैं दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। तेल गर्म होते ही इसमें डालेंगे सूखी लाल मिर्च, एक हरी मिर्च, थोड़े से करी पत्ता, आधा चम्मच जीरा, अच्छे से तड़कने देंगे। साथ ही साथ थोड़ी सी राई भी डाल दी है। सारी चीज़ें भुनने के बाद इसमें कटी हुई प्याज डाल दूँगी जो कि पहले से काट के रखी है, चला देती हूँ। अब यहाँ पर ये जो सब्ज़ियाँ हैं इनको हम एक बार और चला देते हैं जिससे कि ये जले ना। सब्ज़ियाँ पक चुकी हैं तो इसमें डालूँगी मैं लगभग सात से आठ चम्मच के करीब बेसन। और अगर आप कप के हिसाब से देखेंगे तो आधा कप बेसन डाला, अच्छे से मिला लिया। मिलाने के बाद डालेंगे इसमें लाल मिर्च, थोड़े से मसाले।
अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद पटेटो मैशर लेंगे। इसकी मदद से इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मैश कर लेना है और ठंडा कर लेना है। यहाँ पर मैंने सारी सब्जियों को ठंडा करके एक बाउल में निकाल के रख लिया है। अब मैं इसके गोल गोल ऐसे कटलेट से बना लेती हूँ। ये देखिए, इन कटलेट्स की खास बात ये होती है कि इनको आप थोड़ा सा ब्रेड क्रम लगा कर अगर तलेंगे तो ये ऐसे स्टार्टर के रूप में भी खा सकते हैं। यहाँ पर हमारी प्याज भुन गई है, डाली है मैंने इसमें लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा धनिया अच्छे से मिला दिया है और डाल दिया है इसमें 200 ग्राम के करीब दही। नमक डाल देंगे, गैस बंद कर देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। ये हमारा तड़का वाला दही बन के तैयार हो गया है। तेल गरम हो गया है तो गरम गरम तेल में इन सारे जो हमने बना के रखे हुए हैं ना ये कटलेट, इनको डालकर हम तल लेते हैं। कुछ के ऊपर मैंने थोड़ा ब्रेड क्रम लगाया क्योंकि इनको मैं खाने के लिए भी थोड़ा सा दे दूँगी अपने बच्चों को। ये हमारे कटलेट्स तल गए हैं। देखिए ये बिना ब्रेड क्रम वाले हैं और ये ब्रेड क्रम वाले हैं। बहुत ही कुरकुरे लगते हैं ऊपर से, अंदर से एकदम सॉफ्ट होते हैं।
अब सब्ज़ी बनाते हैं तो कढ़ाई में तेल डालकर तेल को गर्म कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने ये लिया है सात चम्मच के करीब तेल। अब थोड़े से मैं खड़े मसाले निकाल लेती हूँ क्योंकि ये सब्ज़ी जो है ना, इसमें खड़े मसाले ज़रूर पड़ते हैं। खड़े मसालों से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। क्या क्या मसाले लिए वो मैं आपको लिख के दे दूँगी। मसालों को डाल देंगे हम गरम गरम तेल में। साथ ही साथ एक चम्मच जीरा भी डाल दिया है। अच्छे से तड़क गए हैं तो इसमें डाल देंगे हम पिसा हुआ पेस्ट। चला देंगे अच्छे से। पेस्ट चलाने के बाद इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी और साथ ही साथ डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला। सारे मसालों को अच्छे से मिला देंगे। मिलाने के बाद इसमें डाल देंगे आधा कप फ्रेश मटर। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हम लगभग पाँच से छः मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। जितने अच्छे से मसाला भुनेगा उतनी ही ज़्यादा सब्ज़ी बढ़िया बनेगी। इसमें जो खुशबू है ना वो बहुत बढ़िया आ रही है। थोड़ी चटपटी है तो मुझे थसका आ गया खांसी का, क्योंकि मैं ज़्यादा चटपटा नहीं खाती हूँ। मेरे भैया आए हुए हैं, यानी देवर आए हुए तो उनके लिए ये सब्ज़ी मैं तैयार कर रही हूँ। मसाला भून गया है, इसमें डाल दिया है मैंने दो कप पानी, साथ ही साथ डाल देंगे नमक टेस्ट के हिसाब से। और इसमें मैं थोड़ी सी चीनी और ऐड करूँगी जिससे कि सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला दिया है। मिलाने के बाद ये जो मसाले का पानी है ना, इसमें उबाल आ गया है तो इसमें डाल दूँगी मैं तैयार किए हुए ये कटलेट्स और लगभग एक से दो उबाल आने तक इसको मैं पकाऊँगी। दो उबाल आने के बाद सब्ज़ी हमारी बन के तैयार हो गई है। बहुत ही बढ़िया सब्ज़ी बनी है। डालेंगे इसमें थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ और इस सब्ज़ी को आप गरम गरम रोटी पूड़ी पराठे के साथ इंजॉय कर सकते हैं। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। अब मैं कर दूँगी गैस बंद और इस सब्ज़ी को कर लूँगी गरम गरम सर्व। ये रही thali. तो thali में रखी है मैंने ये तैयार की हुई गरम गरम सब्ज़ी।
साथ ही साथ ये रहा हमारा तड़का वाला सुपर टेस्टी, सुपर डिलीशियस और दो मिनट में बनने वाला दही। और रख दिया है मैंने पापड़ भून के और थोड़ा सा सलाद। सलाद में मैं खीरा ले रही हूँ और ये रही मेरी आंवले की सुपर टेस्टी और डिलीशियस चटनी। रोटी रख दी है, थाली ले जाकर मैं दे रही हूँ मेरे भैया को। मैं जा रही हूँ थाली देने के लिए भैया को। आपको अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताना और उनका रिएक्शन देखना बिल्कुल भी ना भूलना।
हम्म। ये कुछ स्पेशल है क्या है?
<laughs> ए veg kofta बनाए हैं।
हाँ शानदार।
खाओ चलो आप।